प्रदेश शायद पहला ऐसा राज्य है जहां विधानसभा में पहले प्रश्न का जवाब दिया जाता है, उसके बाद फिर से आंकड़े जुटाए जाते हैं। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, परिषदीय प्राथमिक विद्यालय और परिषदीय उच्च प्राथमिक विद्यालय में आरटीई एक्ट 2009 के अनुसार कितने रिक्त पद हैं और कितने शिक्षक हैं, इन सब का एक डेटा प्रस्तुत किया गया था। माननीय बेसिक शिक्षा मंत्री जी के द्वारा उस आंकड़े को लेकर के पूरे प्रदेश भर में विरोध अभ्यर्थियों के द्वारा करना प्रारंभ कर दिया गया। उसके बाद से मीडिया में भी ये खबरें काफ़ी वायरल हुई और साथ ही साथ कई न्यूज़ चैनल, बड़े न्यूज़ चैनल पर इसके संबंध में डिबेट भी हुए। उसके बाद से फिर से सरकार दबाव में आई है और फिर से नए आंकड़े जुटाने के लिए यहाँ पर पत्र जारी किया गया है 5 जून 2022 को। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद के द्वारा सभी जिलों के जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी को 5 जून 2022 को ये पत्र लिखा गया है सूचना उपलब्ध कराए जाने के संबंध में। यहाँ पर आप देख सकते हैं, उपर्युक्त विषयक संदर्भ ग्रहण करने का कष्ट करें जो परिषदीय विद्यालयों में दिनांक 30 अप्रैल 2022 की छात्र संख्या के अनुसार निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में निहित प्राविधानुसार शिक्षक छात्र अनुपात के आधार पर अनुमन्य पद एवं वर्तमान में कार्यरत अध्यापकों की संख्या निर्धारित प्रारूप पर दिनांक सात छः दो हज़ार बाईस तक अनिवार्य रूप से परिषद की ईमेल पर उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें। यहाँ पर देख लीजिए, प्राथमिक विद्यालय का अलग डेटा मांगा गया है और उच्च प्राथमिक विद्यालय का अलग डेटा मांगा गया और ये 30 अप्रैल तक का छात्र संख्या और उसके अनुसार ये पूरा डेटा मांगा गया है। और ये जो माननीय बेसिक शिक्षा मंत्री जी के द्वारा विधानसभा में डेटा प्रस्तुत किया गया है वो भी 30 अप्रैल 2022 का ही है। तो अब देखना होगा कि जो नए आंकड़े मांगे गए हैं इसमें अनुपात क्या कुछ आता है, क्योंकि पिछली बार जब माननीय बेसिक शिक्षा मंत्री जी ने इसके संदर्भ में डेटा प्रस्तुत किया था तो उनके अनुसार अड़तीस अनुपात एक है। अभी उत्तर प्रदेश में के परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में सहायक अध्यापक के जितने भी पद भरे हुए हैं उसके अनुसार, यानी कि 38 छात्रों पर एक शिक्षक है। आरटीई का मानक 30 अनुपात एक का है, लेकिन उत्तर प्रदेश के बेसिक शिक्षा अधिकारियों के द्वारा जो डेटा प्रस्तुत किया गया है उसमें जो डेटा प्रस्तुत किया गया है उसमें जो शिक्षा मित्र हैं उनको भी काउंट कर लिया गया है शिक्षक के रूप में, और उनकी संख्या मिलाने के बाद से अनुपात छब्बीस अनुपात एक का हो गया है। अब जो नए आंकड़े मांगे गए हैं उसमें छात्र शिक्षक अनुपात में शिक्षा मित्रों को शामिल किया जाता है या नहीं, ये बड़ा सवाल है और यही तय करेगा कि उत्तर प्रदेश में शिक्षक भर्ती आएगी अथवा नहीं। दोस्तों, कैसी लगी ये वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत शुक्रिया। Thank you.